गाइस अगले 24 घंटों में हम 25 मित टेश्ट करने वाले हैं और देखेंगे कि यह मित बश्टर होते हैं या कंपॉंग तो हमारा पहला मित यह है कि आप ब्लाइंड फोल्ड होके सीधी चाल नहीं चल सकते मैं वहां से चलके आ रहा था मगर चलते चलते क्या होना कि एक जम लाइन टेड़ी हो गई मतलब यह इससे सावित होता है कि कोई भी अगर पट्की बांद के सीधी चाल चलता है तो सीधी चाल नहीं चल सकता है इसका मतलब यह मित कंपॉंग आप दूप में ज्यादा टाइमड़ स्वेटर पांड के खड़ें नहीं हो सकते हो गाइस को अभी हमने दस्वाट कर टाइमर लगा लिया है और हमने अभी स्वेटर मैं लिया है और आप हम देखने है कि यह मित कंपॉम है या बस्तर है अगर आप किसी पेपर को साथ बार से आदा मोरते हो तो वह नहीं मूर सकता है काव काव तो हमारे मित होता है क्टांप दस चेले के छिल Schwal اور पहुंत है तो हम गिर सकते हैं तो पिलाल भी तों के लखा ले उसके बाद घरणी के प्रैक्टिस करेंगे गिस्थी मेरा lift करें यह मतलब मेरे को गिरा पाता है कि नहीं यह मित कंफॉर्म होता है अगर कोई केले के छिलके पर रखेगा तो जरूर गिरेगा तो मित कंफॉर्म गाइस अभी जो हमारा अगला टास्क है वह यह है कि आप लूप में नंगे पाउन नहीं चल सकती हो गाइसे नंगे पाउन चल रहा हूं ना मतलब इसे बहुत तेज पैरों में अग्दम मालूम पढ़ रहा है कि छाले पढ़ जाएंगे यह में गाइस दूप में खड़ी बाई पर बैठने जाते हो तो आप नहीं बैठ सकते हो देखो बाई अगर धूप में खड़ी रहेगी तो थोड़ा बहुत फिट होगी लेकिन ज्यादा नहीं आप बैठ के आराम से कहीं भी आ जा सकते हो यह में वस्कर है किसी चोहिंगम को दो में जब जादा अपने मुख में रखते हो तो आप नहीं रख सकते है और अब देखता हूं कि मेरे मुख में बचा है या नहीं गाई से तो बच गया मगर जी ऐसा कह रहा था कि बाई कब इसको खालूं कब खालूं मगर इसको मैंने मतलब दो मेंट से भी ज्यादा मुख में रखा तो यह में वस्कर अगर हम चबाते हुए प्यास को कारते हैं तो हमारे आख में आशू नहीं आएंगे देखते हो क्या हालत बना दिया मैंने प्यास का लेकिन मेरे आख में एक भी आसू नहीं आया इस मित कर सकते हो क्या कोई यह एपल से पौन चार्जर और यह फोन तो यह में हमारे तरफ से बच में गाइस बच्पन से में सुनते आ रहे हैं कि अगर पेड में किसी चीज का सीड चला गया तो वह पेड़ बनके हो गेगा तो क्या यह सच में सही साबित होता है या गलत साबित होता है आउँ इसको में टेस्ट करके यह देखो यह जो बीज है और अब मैं इस एपल के बीज को खा लेता हूं तो भाई यह कोई पैडवर उगने वाला नहीं है इसका मतलब यह में बस्टर्ड खिलिप से ताले को खोला जा सकता है लेकिन खुल नहीं रहा है इसका मतलब यह में पूट जाएगा यार क्या मतलब हेडिन उन είναι क्या हो गया आपए औरहके अंदस चैertas के मतलब mmm यह नहींन नहीं पूट सकते हो बाहई यह लें दोनों हाथ टूटा नहीं था लेकिन भाई तूट वाला हूं नहीं और अंधिको यार्यर्टों guilty ज्ञाओ यह не मतलब मेरे में दमना यार कि यह अंड़ मजबूत है पत्थर है यह मिट कंफॉम नून पर नेमू का जुष डालने से ब्लून ब्लास्ट हो सकता है प्पेर है मेरे पास और यह रहा नेमू अभी मैं इस पर नीचोड़ता हूँ यार जोस्तों गिरी नहीं रहा है जाने बूर एक अब हम इसको इस वाकई में गुबारा दग गया तो इसे थापिस होता है कि यह मित कंपॉर्ण ठेर सारे गुबारों से उड़ा जा सकता है इस तो हमारे पास है यह रहा गुबारा और अब मैं उड़ने जा रहा हूं मैं उड़ने की कोशिश कर रहा था मगर उड़ने में नाकाम रहा तो इसका मतलब नहीं है खाब है आपको बारे पर नहीं उड़ सकते हो एक को टास्क करने से टेल्स आने का प्रफेबिलिटी हैट से ज्यादा होता है तो हम यहीं करने के लिए चलो तॉस करते हैं और देखते हैं तो अभी आया है अभी तो आया है टास तो यह तो मारा पहली बार हो गया अब इसको मतलब अभी दो बार तीन और करने वाले हैं और देखते हैं क्या यह सच होता है अभी अभी भी भाई इसका मतलब यह में कन्फॉर्म अगर आप अपनी को अपने जीव से टेच करते ह तो आप टच नहीं कर सकते हो यह मित कंफॉर्म कपड़े पर किसी भी परकार का दाग आप आसानी से निम्बू से मिठा सकते हो एक गुट में एक गुट में गलास पानी पी सकते हैं और पूरा गिलास नहीं पी सकते हैं अगर घञास के ओपर टिश्यू रख दे तो पानी नहीं गिरेगा गिलास को उल्टा होते होते पूरा पानी गिरिया में जार के माउथ के अंदर कागज डाल कर छोड़ देते हो तो उसमें अंडा घुश जाएगा अगर हम दो गिलास को आपस में धांगे से जोड़ दें तो हम दूर से भी तुन सकते हैं अगर मिर्क में इसे सीड निकाल दिया तो मिर्क तीखा नहीं लगेगा इसमें बीज नहीं है और इसमें बीज है तो बगेर वी जोला पहले टेस्ट करते हैं कि वाकई में तीखा नहीं लगा और इसमें बीज है इस बहुत तीखा है मतलब में अनफॉर्म